इटला माटे आपड़े अपड़े अखेशू ट्रांस नेशनाल काईनेटिक अमर्जी अत्वा तो स्थानांटरीक गतिने कारणे जे अनेर्जी येने प्रॉपट ठाए छे तो एनर्जी ने अपड़े वनाफ भी स्कुर्यार तरीके तो लाहेये छे पुड़े । स्क्वेर लहिए चे ती एवरेज हुआने करने रूट मिन्स रूट स्क्वेर वेलो सेटी आपड़े लही रहाए चे नेक्स्ट लाइड तो आप रहाँने आपड़े इन जनेरल मायक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टी पर्थी प्रेशर नी डेफिनेशन लावी शेक्या अने टेंपरेचर पन आपड़े इरी डिफाइन करी शेक्या छे टेंपरेचर माट आपड़े बोल्जमेंज लौनी बात करी ये जे बोल्जमेंज कॉंस्टेंट जे ये इन वॉल्द थायलो छे अने टेंपरेचर ने आपड़ेज वेल्यू एटले के 3 by 2 into kb into t तरीक दिखे ति आपड़े ने नंद्रा चावड़ा साहब आपसे ये वापस एक बिजी वस्तू नू ध्यान दोलू हमांगी सिके आपड़े आगड़ेज स्लाइड जे शे एमा आपड़े जो हीसु के आपड़े जे प्रेशर जे प्रेशर माहां आपड़ेज एम वी स्क्वेर J. So this is what? This is average kinetic energy. And in today's equation, you can see that PV is equal to nRT. So you can see that our kinetic energy and temperature is related to this equation. So temperature is nothing but it is average kinetic energy of the system. So if we consider suppose gas is made up of n atoms and if we calculate say now atom is moving with velocity. So the atom is moving with velocity. So it is kinetic energy. And you average the kinetic energy of every atom. So the temperature is nothing but it is average kinetic energy of the system. While total kinetic energy of the system is, is you can, you can call it as heat. And here Boseman constant, We see that Boseman constant is the universal gas constant in these terms. Where this nA is Evo Grado number. This is the value of Boseman constant. In the next slide, let's look at the root mean square velocity. We see that we see that in the next slide we see that the kinetic energy of gases, we see that all the atoms are at different velocity. And we don't concentrate on one atom. So the Vrms is not related to one atom, but the gas, the system, we see that. This is related to Vrms. And the Vrms is not related to Vrms. It is square root of 3rt divided by m. The m that we have to take is molar mass. We have to take molar mass. So if we have to take a molar mass, we have to take a molar mass. And we have to take a molar mass. It is inversely proportional to the square root of molar mass. So suppose, we have two gases in this equation. And we have to take a molar mass. So if we have to take a molar mass, we have to take a molar mass. And this relation is the diffusion of the gases. So we have to take a molar mass, which means that the plane is greater than the sphere. So we have to take a molar mass. And the same method we have used to include the uranium, which is the source source of nuclear energy. आपने वाद करिये फिशन थी जे निूक्लियर एksom और जे सामेटा हीुल जे जफीन यूक्लियर एनर्जी जे जनरेटरेट करवा cią आ वे रहे तो आपने जroad नाचरल यूरेनियम नी वाद करिये, तो नेचरल यूरेनियम आपने जे नेचर माथी, आपने जे मढये छे, तो एमांती खाली 0.7 परसेंटज यूरेनियम जे यूरेनियम टूथाटीफाइँ छे, ए फीशनेबल छे, बाकी नू जे यूरेनियम छे, ए एनू आइसोटोप छे, that is, तो ए 99.3% जे छे ए नान फिशनेबल चे तो आँ एकचली जे अगत्यानू छे ए फिशनेबल उरेनियम छे तो जे फिशनेबल उरेनियम ने जुदू पाड़ दाओ माटे जे मैथड यूज करे छे ए मैथड आ एक्वेशन ने तमें आ एक्वेशन नो यूज करें टी डिस्क मिक्स करवा मां आवे छे त्यारे जे यूरेनियम यू एफ 6 जे बने छे एनू मास ओछु होई छे तो एना लिदे एनी आर्मेस वेलोसिटी वदारे होई छे अन्ने एरीते एने सेपरेट आउट करी शकाई छे अवे जे नेक्स्ट एक्जामपल छे एमा जे आपड़े प्रीवेस जे एक्वेशन्स दिराइव करया छे तो एनू उपयोग करी ने अमुक वस्तु आपड़े अहिया समझी है के आपड़े सपोज नाइट्रोजन मोलेक्यूल छे एट 20 डिग्री सेल्सियस तो एनू रूट म स्क्वेर वेलोसिटी आप जो हो छो के दिस इस 511 मीटर पर सेकेंड अने एज प्रमाणे धारों के आपड़े रूट मीन स्क्वेर वेलोसिटी सोधवी होई के ज्यारे एनू वेल्यू जे चे आना थी हाफ होई अने एना थी डबल होई सपोज तो एना थी टेंपरेचर मां केटलो फर्क पड़े अवे सबड़े आप यहां जो है शको छो के रूट मीन स्क्वेर वेलोसिटी आपड़े रिड्यूस करिये तो टेंपरेचर रिड्यूस करिये और अने आपड़े हाफ करिये तो करस्पोंडिङ टेंपरेचर जे आवे छे माइनवाज टूंडड दिग सिमिलर्ली आपड़े सेकेंड एग्जाम्पल लिए तो यहां एवरेज काइनेटिक एनर्जी आ यहां कैलकुलेट करी छे जे आपड़े प्रिवियस एग्जाम्पल आपड़े लिदू नाइट्रोजन मोलेक्यूल नू तो 1,600 Kelvin उपर एनी एवरेज काइनेटिक एनर्जी केटली छे तो आप जो इशको चो इन टम्स ओफ जूल के एवरेज काइनेटिक एनर्जी 600 Kelvin पर केटली छे अने आपड़े अवे आ जे वैल्यू छे एनर्जी नू ए घणू नानू छे एटले आपड़े सू करिये छे के एने ए electron volt मां convert करवा माटे आ फेक्टर जे छे एना थी एने डिवाइट करवानू होई छे तो आउ 3.31 इन्टो 10 दू पार माइनस 20 Joule is nothing but it is 0.21 electron volt तो आ थायू आपड़े जे आपड़े एक्जाम्पल से ना रिलेटेड जो है एच प्रमाणे सपोज आ जे गैस छे एन्ने आपड़े कंटेनर मा जे गैस छे एन्ने आपड़े तेंपरेचर कॉंस्टन राखी ने आपड़े एक्स्पांड करिये तो इडिस कॉ चे पीवी डायग्रामीज इडिस यू अमिन एप्रेशर वर्सीज वॉल्यूम नो ग्राफ चे अन्ने आज ए ग्रीन कर्व आप जे जो है शको छो एक्स्टन टेंपरेचर चे अन्ने आपड़े इनिशल सपोज गैस नू वॉल्यूम इनिशली वी आई छे अन्ने एक्स्प प्रेशर इन्टो दीवी तो प्रेशर आपड़े लखी शकाई अन्र्ट एंड डिवादेट बाई वी राइट सो फाइनली आप जारे कंप्यूट कर सो वाट यू विल गेट इस अन्र्ट एलन वी एफ बाई वी आई सो आ जे एक्वेशन छे ए तमने सुधर आवे छे जयरे गेस एक्सपांड थयू एन्टो एना कदमा जयरे वधारो थयू त्यारे आटलू डबल्यू जयक्टलू वर्ग जे थयू ए तमने आ एक्वेशन थी काल्कुलेट करी शको जो अन्ने आज प्रमाने तमने वी विचा दारी शको छो कि suppose compress गास तो सु हुआ है? जरहे आपड़े आपने कौ्प्रेस कर्वा माँ हावे तहारे यह work जो फट यह आपड़े चाहरे ऐ helping겁 अज गया हो फपर खत थो चैहरे expand से त्याहरे गैस ए सिस्टम उपर वर्क करतु होई शे अब या नेक्स्ट स्लाइड जे छे एमा आपणे इंटर्नल एनर्जी विशे आपणे जोई शुँ अने आपणे उँँ बालक्रिश्न साहिब ने विनन्दी करीश के इंटर्नल एनर्जी विशे आपणे थोड़ी माही दिया अबस्तो आपणे आगला एक्वेशनों मां जोई अब या इंटर्नल एनर्जी शुँ छे तो इंटर्नल एनर्जी ने समझवा मांटे आपणे श्लाइड मां चे विशे प्रमाने एक केस लहिए छे किभी मोनो एटमिक गैस तो मोनो एटमिक गैस मां आपणे एक एजंशन लिदी के आपणा गैस नी अंदर एक अज एटम छे अन्ने एजो एक एटम प्रमाने आपणे एवरेज कैनेटिक एनर्जी अन्ने टोटल नमोर ओफ एटम्स तरीके गणतरी करवा मां आवे तो ए आपणे मले छे 3 by 2 nRT तो आ थाई एमनी इंटर्नल एनर्जी अन्ने टी वेरियेबल छे आर कॉंस्टेंट छे small n चे माटते इंटर्नल एनर्जी आपड़ी ट्ऐंपरेचर ने सम्प्रमान मां चे यह आपणे कई शेक कि आघात अबे मोलर स्पेसिपीक छे चे ए खरे खर तो एनी इंटर कनल एनर्जी कारणे उतपन थाई अब फर्स्ट लॉप थर्मोडाइनिमिक्स ए इंटर्माडाइनर्जी ने संबंधित लौ छे क्यू जे छे ए वर्कडन टोटल हीट अने डवल्यू वर्कडन छे तो ए बेनों जे तफावत छे कि तम्हें जेपन एनर्जी तमारा मॉलेकुल्स ने आपो छो अने एमना द्वा साहिम ने रिक्वेस्ट करों के बता है उँँ अई एक वस्तु नू ध्यान दुर्वा मांगो शू कि अहिए जारे आपने जारे मूलर स्पेसिफिक हीट ने वाद करिया चे तो पहला आपने ए संजी लिए के स्पेसिफिक हीट सू छे तो स्पेसिफिक हीट आपने कोई-प करो तो दर्यक्नु टेंपरेचर अलग अलग वधत्तू होई शे एकले स्पेसिफिक हीट आपने डिफाइन करी शे किये के स्पेसिफिक हीट इज़ रिक्वायड तो रेज दो टेंपरेचर ओफ वन ग्राम अफ अफ सप्स्टेंस बाई वन डिगरी सेल्सियस एन्हे आपने अपने वन ग्राम संचल़िद्ध ना जिगिया पर सप्पोज आपने एक मोल लिए आपने यहां गैसणि वात करीए शे तो आपने यहां गैस नी रात करीए त्यारे मोल अगत वस्त करना कहो है अटने आने यह आपने N0 जितला होई ए वो गेरडो नमबर जितला, इतले ही यहाँ आपने जयरे specific heat नी वाद करियें, तो आपने molar specific heat नी वाद करियें, तो आपने 1 ग्राम सबस्टेंट्स ना जिकईया पर, आपने यहाँ लाईये चीहे, 1 mol of the substance, आने आपने जोई हुँ के जे gases चे, gases ना अंदर, जारे तमें gas ने heat एपलाई करो, तो एनू वाल्यूम पन भत्तू होई छे, प्लस एनू प्रेशर पन चेंज ततू होई छे, इटले जारे आपने gas कंसिडर करता होई, तो यारे gas ना केस मा बे जातनी specific heat आपने कंसिडर करवी पड़ती हो तो यारे जे specific heat आपने पड़ती होई छे, तो यारे constant volume मोलर specific heat आपने काई शे, तो यारे constant volume मोलर specific heat आपने कई शेकाई, अनि हे प्रमाने कॉंस्टन्ट प्रेशर माटे पन डिफाइन करी शकाई आज ए एक्वेशन आपीऊ छे ए मोनो अटोमिक गेस माटे छे मोनो अटोमिक गेस एक गेस ना मोलीक्यूल्स ना अंदर एक जे अटम होई एकले धारो के आपने डाय अटोमिक लाई है फोर एग्जामपल है है तो एमा एच ना बे अनु हो छे तो एग्ज प्रमाने अहां आपने जे लिदू छे ए मोनो अटोमिक गेस छे हवे कॉंस्टन वॉल्यूम नी स्पेसिफिक हीट आपने कलकुलेट कर भी हुई तो आपने पहला जे एक्जामपल जो कि वर्क दन बिकास अफ एक्पांशन तो अहां वॉल्यूम कॉंस्टन छे इटले एक्पांशन इस नाट देर आपने आपने प्रिशर दन यूल्यूम यह रिए ज़ी दू स्पेसिफिक दो अटो आपने टियू स्पेसित तो स्थम्पॉर्यूम नीयूम नीयू मैं लॉचे तो स्थम्यूर्शन है एक्टले और जो बिकास पर गीए लिदू अने अट्दे इक्पांशन नीचे रिएर आपने प्रेशर नी बाद करिये, constant pressure नी, तो ज्यारे आपने constant pressure उपर गैस राखी ने, तमें ज्यारे एने energy आपता हो छो, त्यारे सू थाई छे के एनू volume पन चेन थाई छे, अने pressure constant रहे छे पन एनू volume चेन थाई छे, एटले जे heat energy जे आपनी पड़े छे, same temperature increase करवा माटे, ए constant pressure ज्यारे आपने राखता होई छे, त्यारे ए वधारे होई छे, compare to constant volume, एटले आप जो ही शको छो किया यहां relation मा, के cv is equal to cp minus r, तो cp j छे, ए cv करता वधार है छे, केटलू? r, जेटलू वधार है छे, अने cp, monoatomic gas माटे, तमें लखी शको, it is 5 by 2 r, अने आजे गामा जे रेशियो छे, ए रेशियो अने cp by cv, अने monotomic gas माटे, ए 5 by 3 जितलो मरतो होई छे, हवे, molecular specific heat आपने वधारे डीटेल मा जोई ए, तो complex molecules आपने जहरे consider करता होई छे, त्यारे complex molecules ना अन्दर rotations पन होई छे, अने vibrations पन थतु होई छे, इन addition to translation, of course, अने आपने त्राण गत आपड़े इन्वाल्व करी शेके, त्राण वस्तु होई, एक तो rotational, vibrational, अने translation, अने internal energy जे छे, तो internal energy is given by 3 by 2 nRT, ए आपड़े अगवपन आपड़े त्याँ जोई लिदु, अने आप जोई छे कोई छे, कि internal energy is a function of temperature, ये temperature उपर डिपेंड गरे छे, but it is not function of pressure or volume, so it is independent of pressure and volume, अवे, next slide मा आप जोई शको छो के, आपड़े जे आगेस चे आहिया, एगेस ने आपड़े थी, थर्मल रिजर्वायर थी, आपड़े हीट सप्लाई करी रहा छे, और अने,